आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस के बीच और बंदर नहीं और आज सुछ चाकु जी ने भी कुछ ऐसे ही इंडिकेशन दिये कि सहमती बनती हुई कहीं दिख रही है इस पर आपको देखिए मैं आपको एक चीज बता रही हूँ चर्चा कौन कर रहा है आप ही लोग कर रहे है न हम लोग तो कुछ नहीं कह रहे है जब होगा जब डिसिशन ले लिया जाएगा फाइनली तब आप सब को पता चल जाएगा कि क्या डिसिशन है क्या नहीं है दो बार राहूल गांदी से मुलाकात हो चुकी है तो इस भी से पर कितना आपको लोग कितना पॉजिटिव देखिये राहूल गांदी चीजी की साथ हमारी मुलाकात होती रहती है वो सब लोगों से मिलते हम लोगों से भी मिले अब क्या वो चर्चा हुई और क्या नहीं हुई इसको मैं नहीं आपको पता सकते कुछ तो ऐसा जैसे जिस तरह हम बार-बार सुन रहे हैं चाको जी ने भी कहा कि आखरी पैसला राहूल गांदी लेंगे और जो अभी इनिशन मिल रहे है वो पॉजिटिव है और आम आदमी पार्टी इंतजार कर रही है आपके प्रस्ता होगा देखिये राहूल गांदी प्रेजिडेंट अब दे कॉंगर्स तो अल्टिमेट डिसीजन वो लेंगे और जैसा वो लेंगे वो सब सब लोगों को पता चल जाएगा आम आदमी पार्टी ये कह रही है कि बीजेपी को हराना है तो सब को साथ मिलकर आना होगा और दिल्ली में कह रही है मैंने तो नहीं कई बार अरविन केजरीवाल अपनी सभाव में भी कह चुके है कि जब तक हम साथ नहीं लडेंगे ट्वीट भी उन्होंने कि साथ अगर हम लडेंगे तब हम उन पर बीजेपी पर आपको यह मालूम है मुझे नहीं मालूम है कि उन्होंने मुझसे कुछ नहीं कहा ना झाल झाल